हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? तो देख लीजिए SSC JE 2023 में जो ऑनलाइन आवेदन चल रहा है उसमें अगर आपने फार्म भर दिया है तो भी कोई बात नहीं, अगर फार्म नहीं भरा है और आप फार्म भरने जा रहे हैं तो देख लीजिए ये वीडियो पूरा देखिएगा, आपको कौन सी पोस्ट पे अनुभव दिखाना है, यानी कि टोटल एक्सपीरियंस एक्सपीरियंस आपको दिखाना पड़ेगा। इसलिए बहुत से बच्चों का इनबॉक्स आया था कि सर कंफ्यूजन है कि एक्सपीरियंस जरूरी है कि नहीं, तो देख लीजिए पूरा मैंने आपको बता दे रहा हूं, इसमें बिल्कुल स्किप मत करिएगा, बहुत जरूरी है, वरना आपका फार्म भरना पूरा बेकार चला जाएगा। इसलिए देख लीजिए SSC JE में ये एक्सपीरियंस कहाँ मांग रहे हैं। लास्ट डेट इसकी ध्यान रखिएगा 16 अगस्त है, ठीक है। 16 अगस्त से पहले आपको ऑनलाइन आवेदन कर देना। आप देख लीजिए बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन जो एसएससी का डिपार्टमेंट है एक बीआरओ बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन, इसमें अगर इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल की आपका डिग्री है तो आपको एक्सपीरियंस नहीं दिखाना है। लेकिन अगर आपने डिप्लोमा दिखाया है, ठीक है, अगर डिप्लोमा दिखाया है तो आपको दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस दिखाना पड़ेगा, ठीक है, और वो भी प्लानिंग, एग्जीक्यूशन और मेंटेनेंस आप सिविल में, ठीक है, तो ये चीज ध्यान रखिएगा। अगर मैकेनिकल इलेक्ट्रिकल में भी है तो दो साल का आपको एक्सपीरियंस दिखाना पड़ेगा इलेक्ट्रिकल मेंटेनेंस या मैकेनिकल मेंटेनेंस वर्क का, ठीक है। अब सेंट्रल पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट जो सीपीडब्ल्यूडी है उसमें डिप्लोमा अगर सिविल इंजीनियर हैं आप तो आपको एक्सपीरियंस नहीं दिखाना, डिप्लोमा अगर इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल इंजीनियर है तो आपको एक्सपीरियंस नहीं दिखाना है। सेंट्रल वाटर कमीशन जो इनका है उसमें देख लीजिए सिविल के लिए इन्होंने बैचलर डिग्री मांगी है और डिप्लोमा भी सिविल में मांगा है, यहाँ भी आपको एक्सपीरियंस नहीं दिखाना है। मैकेनिकल में भी आपके पास डिप्लोमा या डिग्री है तो आपको एक्सपीरियंस नहीं दिखाना है। उसी तरह department of water resource river development and Ganga Brahmaputra board जो है उसमें सिविल के लिए जो रिक्रूटमेंट निकला है उसमें ये तीन साल का केवल डिप्लोमा मांग रहे हैं, उसमें एक्सपीरियंस आपको नहीं दिखाना है। अब देख लीजिए तीन साल का डिप्लोमा सिविल में है तो भी आपको एक्सपीरियंस नहीं दिखाना है। वहीं फरक्का बैराज प्रोजेक्ट जो है एफबीपी, उसमें डिप्लोमा सिविल मांग रहे हैं, एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है। डिप्लोमा मैकेनिकल है, एक्सपीरियंस की जरूरत नहीं है। लेकिन मिलिट्री इंजीनियर सर्विसेज जो एमईएस है उसमें सिविल में अगर आपके पास डिग्री है तो आपको अनुभव दिखाने की जरूरत नहीं है। लेकिन अगर आप डिप्लोमा है, अगर तीन साल का सिविल में आपके पास डिप्लोमा है तो दो साल का एक्सपीरियंस आपको प्लानिंग का या मेंटेनेंस का सिविल इंजीनियरिंग वर्क का दिखाना पड़ेगा, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, ये चीज ध्यान रख लीजिएगा, ये आपको दिखाना पड़ेगा। उसी तरह जेई इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल के लिए अगर आप पर बीटेक की डिग्री है तो आपसे कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा जा रहा है। लेकिन अगर आपने तीन साल का डिप्लोमा या पॉलिटेक्निक लगाया है इलेक्ट्रिकल या मैकेनिकल में तो आपको दो साल का एक्सपीरियंस दिखाना पड़ेगा इलेक्ट्रिकल और मैकेनिकल में। उसी तरह ministry of ports and shipping waterways में सिविल और मैकेनिकल में आप डिप्लोमा है तो आपको कोई अनुभव नहीं दिखाना है, ठीक है। तो ये जानकारी आप समझ ही गए होंगे।